हेलो फ्रेंज, नेहा की पाक्षाला में आपका स्वागत है आज हम भरवा तोरे ही बनाएंगे, ये खाने में बहुती स्वादिश्ट लगती है आप इसे पूरी, पराठे, रोटी किसी के साथ भी खा सकते है अगर आपको मेरी सिंपल और बहुती स्वादिश्ट भरवा तोरे की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए लेटेस्ट अब्डेट्स सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले और अगर आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर चुके है तो प्लीज बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए जिससे के आपको मेरे हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके अब आप मेरे सारे वीडियोस को एक ही जगे मेरी वेबसाइट www.neha.com पर भी देख सकते हैं तो चलिए हम भरवा तोरई बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम तोरई में भरने के लिए मसाला तयार करेंगे उसके लिए मैंने लिया है 5 है चार बड़े चमच सोंफ आधी बड़ी चमच हल्दी दो चुटकी हिंक, 2 बड़े चमच धनिया पौडर, 1 बड़ा चमच जीरा, दो बड़े चमच अमचूर पाउडर, एक छोटी चमच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चमच नमक और एक छोटी चमच जिंजर चिली पेस्ट लिया है यहाँ पर हमने जीरा और सौफ को ड्राय रोस्ट करके लिया है नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के according adjust करें आमजूर की जगे आप एक मीडियम साइस के कच्छे आमका भी इस्तमाल कर सकते हैं एक मिक्सर जार लेंगे उसमें हम सारे मसाले डाल देंगे वन फोर्थ का पानी डाल कर सारी चीजों को अच्छे से ग्राइंड करेंगे सारी चीजें अच्छे से ग्राइंड हो गई हैं और तोरे में बनने के लिए मसाला बिल्कुल तयार है ये मैंने एक केजी तोरे लिया है जिसे कि मैंने अच्छे से दोकर छील लिया है अब हम तोरे के टुकड़े कर लेंगे इस तरीके से क्योंकि इनका साइस काफी बड़ा है अगर तोरे का साइस छोटा हो तो उसके टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है एक तोरे के दो या तीन टुकड़े कर लें सारी तोरे के हमने टुकड़े कर लिये है अब हम इसमें इस तरीके से चीरा लगा लेंगे जिससे कि इसमें अच्छे से मसाला भरा जा सके ये नीचे से जुड़ी रहनी चाहिए बिल्कुल नीचे तक हमें इसे नहीं काटना है इसी तरह से आप सारी तोरह में चीरा लगाने के बाद अब हम इसमें मसाला भरेंगे जो की हमने तयार करके रखा है अब तोरह के एक पीस को लेंगे उसको थोड़ा सा खोलेंगे और मसाला लेकर इसमें अच्छे से भरेंगे थोड़ा हलके हाथ से ही मसाला भरें जिसी की तोरे फटे नहीं अच्छे से दबा दबा कर अंदर तक मसाला भरेंगे जितना भी एक्स्टर मसाला हो उसको हटा दें और लेवल कर लें ये देखिए इसमें अच्छे से मसाला भर गया है अब हम इसे प्लेट में एक साइट पर रग देंगे इसी तरीके से सारी तोरे में हम मसाला भरते जाएंगे सारी तोरे में हमने मसाला भर लिया है अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तीन बड़े चमच सर्सों का तेल डालेंगे आप रिफाइंड ओयल भी ले सकते हैं तेल को मीडियम फ्लेम पे गरम होने देंगे तेल गरम हो गया है गैस को एकदम लो फ्लेम पे करेंगे और इसमें हम सारी तोरे को रग देंगे अब इसे ढख देंगे और एकदम लो फ्लेम पर ही पाच मिनिट के लिए इसे पकने देंगे पाच मिनिट हो गए है अब हम ढखकन को हटाएंगे तोरे इने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है अब हम इनको हलके हाथ से चला लेंगे थोड़ा उपर नीचे कर लेंगे और गैस को मीडियम लो करेंगे आप देख सकते हैं कि तोरे इने कितना पानी छोड़ा है इसी पानी से ये अच्छे से पक जाएगी अब हम इसे 3-4 मिनिट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर ही पकाएंगे और अब हम इसे ढखेंगे नहीं खुला रखकर ही पकाएंगे 3-4 मिनिट के लिए हमने इसे मीडियम लो फ्लेम पर पका लिया है आप देख सकते हैं कि गलना शुरू हो गई है और इसका कलर भी चेंज होने लगा है अब हम एक बार फिर से इसे चलाएंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पे करेंगे बस इसे बीच बीच में चलाते हुए ही पकाना है हमें इसे भूनना नहीं होता है बस इसे अच्छे से गल जानी चाहिए चार मिनिट हो गए है इसे मीडियम फ्लेम पे पकते हुए आप देख सकते हैं कि इसका कलर काफी चेंज हो गया है और ये काफी हतक पक भी चुकी है अब हम इसे एक बार और पल्टेंगे अगर आप इसे खोल कर ना पकाना चाहें तो आप इसे ठक कर भी पका सकते हैं अब हम इसे तीन से चार मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पे और पकाएंगे और बीच पीच में आप इसे चलाते भी रहें जिससे की ये जले नहीं तोरे ये अच्छे से पक चुकी है मैं आपको दिखा देती हूँ ये एक पीस हम कटोरी में लेंगे इसे हम काट रहें तो ये देखें कितनी आसानी से कट रही है इसका मतलब कि ये अच्छे से पक चुकी है लेकिन अभी इसमें पानी है क्योंकि तोरे काफी पानी छोड़ती है तो हम गैस को करेंगे हाई फ्लेम पे और इसको चलाते हुए इसका पूरा पानी सुखा देंगे ये देखिए तोरे का सारा पानी हमने सुखा दिया है अब हम गैस को ओफ करेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और मिक्स करेंगे अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ा सा इसे बारी कटे हुए हरे धनिये से कार्णिश करेंगे हमारी स्वादिश भरवातोरी बन करके तयार है इतनी भरवातोरी गर के चार सतस्यों के लिए पर्याप्त है आप इसे बनाएए खाएए और अपने एक्सपीरियन्स कमिंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए थैंक यू, हेव नाइस दे